हलो दोस्तों मिंतारा सोई में आपका स्वागत है मिंतारा सोई बन रहा है आज नास्ता बहुत जल्दी तयार होने वाला नास्ता सबसे पहले हम आलू वाल लेंगे आलू ठंडे हो जाएंगे उसको छील करके हम उसको मेस कर लेंगे यहां पर हमें कढ़ाई रखेंगे कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल डालेंगे और प्याज बरी काट करके प्याज डाल देंगे और क्रेस करके अध्रक और लेसन और दो हरी मेर्च और जीरा डाल देंगे थोड़ी सी सौप डाल देंगे और इन्हें एक मिट तक भूल लेंगे एक मेट हो जाएंगे जैसे हम आलू डाल देंगे आलू को मेस कर देंगे मसाला में मिला देंगे हमें बिल्कुल सूखी सब्जी बनाना है यहां पर हम स्वादन सार्नमा एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच तनिया पाउडर एक छोटी चम्मच लाल मेर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल करके मिला देंगे इस सब्जी को आप ठंडा होने तक रखें अच्छे से उसको मिला दें यहाँ पर हम चाट मसाल एक चमज डाल देंगे और एक चमज अमचूर पाउडर डाल करके से भी मिला देंगे अब हम बरीक कटी हुई धनिया पत्ती डाल देंगे और इसे भी मिला देंगे जैसे हमारी सब्जी बन कर तयार हो जाएगी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे जब तक हमारी सब्जी ठंडी हो रही है तब तक हम यहाँ बेशन और एक चमज अजवायन नमाक अपने स्वाद अनुसार डाल करके इसका गोल बना लेंगे गोल बना करके रख लेंगे एक बात जरूर बनाईए आप नास्ता मेरे तरीके से अगर आपने मेरे चैनल का भी ता सस्काइब नहीं किया है तो मेरे चैनल सस्काइब केजिए जिससे मैं कोई भी रेस्पी डालू तो उसकी नियोटिफिकेंशन आप को सबसे पहले मिलें हमारा घोल बन कर तयार हो गया है अब हम रोटी रात की रोटी बची हुई रोटी से हम नास्ता बना रहे हैं या फिर आप बिजट से भी बना सकते हम दोनों तरीके से आप नास्ता बनाएंगे और इसको या तो आप पिजट काटारू तो उससे काट लें या फिर चाकू से हम छोटे छोटे फीशेस काट लेंगे या फिर आप ताजी रोटी से भी बना सकते हैं गरम रोटी से अब हम अपना मिसरा हमारा ठंडा हो गया है अब इसमें हम भार देंगे चमास से या फास से बिल्कुल जब ठंडा हो जाए तभी आलू की सबजी इसमें भरें और वेशन में डोवो डोवो करके तल लें ऐसे ही हम पूरी अपनी रोटी को भर लेंगे यहां पर हम ब्रेट काट लेंगे ब्रेट से भी हम बना लेंगे इसमें भी हम आलू भाल लेंगे और अपने भर करके रख लेंगे और कड़ाई में तेल गरम होने के लिए रख देंगे जब तक हमारा तेल गरम हो जाएगा यहां पर तेल गरम हो गया और हम एक एक करके रोटी की जो काटी थी भर कर रखी थी उसे डोगो डोगो कर बेशन में डोगो करके सेंग तल लेंगे यह नास्ता खाने में भी बहुत तैसी लगता बच्चे भी बहुत चाव से खाते हैं हमारी रोटी तल चुकी है अब हम इसी एक प्लेट में निकाल लेंगे ऐसी ही आप ब्रेट को भी डोगो करके बेशन में तल लेंगे वह तादी आप प्लेट बहुत तल लेगे उन्हे नहें वह तादी दो बहुत प्लेट को बच्चे एक प्लेट को भी तो नहे चावावा दो प्लेगे आप भी बनाएए और खाई अपने बच्चों को भी खिलाएए वेडियो देखने के लिए धन्वाद